तो आज हम बात करने वाले हैं बिग बॉस के पहले नॉमिनेशन की। जी हाँ गाइस, तो पहला नॉमिनेशन जो है वो हमें देखने के लिए मिला, लेकिन जैसी उम्मीद थी वैसा कुछ भी नहीं हो रहा है यार। सारी सारी स्क्रिप्ट क्या बिग बॉस लिखेंगे क्या? कंटेस्टेंट का भी कोई रोल होता है या नहीं होता? मेरी तो समझ में नहीं आ रहा है यार, सारा काम बिग बॉस करा रहे हैं, क्या चल क्या रहा है ये? पिछले चार दिन हो गए यार, किसी के बीच में ढंग से लड़ाई नहीं हुई। तो बात कर लेते हैं अब नॉमिनेशन की। पहला नॉमिनेशन हमें देखने के लिए मिला, बिग बॉस ने बोला था दस बंदों को नॉमिनेट कर सकते हो, लेकिन कितने हुए? पांच। बताओ यार, पांच ही बंदे नॉमिनेट हुए और नॉमिनेशन के बाद कोई लड़ाई नहीं करी। मतलब समझ में नहीं आ रहा यार, मजा कैसा आएगा बिग बॉस में? वो सौ दिन कटेंगे कैसे ये? और दूसरी बात, किसी ने गधे को नॉमिनेट नहीं करा यार, मतलब भूल ही गए। अट्ठारह के अट्ठारह बंदे लगे पड़े हैं, जो सबसे बेहतर वाला है वो बच गया। सबसे पहले नंबर पर जो तलवार लटकती हुई नजर आ रही है, फुल कॉन्फिडेंस बंदे, बंदे के नजर आ रही है, क्योंकि ना तो बंदे ने ये बोला कि मैं ट्रॉफी लेके जाऊंगा, ना ये बोला कि मैंने लास्ट तक रहना है। बंदे ने नॉमिनेट होने के बाद भी ये बोला कि अरे हम तो आए थे बस देखने के लिए और चले जाएंगे। हाँ अपने वकील साहब, डॉक्टर साहब, डॉक्टर गुणरत्न एडवोकेट, ओहो क्या बात। मतलब यार हर सीजन में एक ना एक बंदा ऐसा जरूर आता है, या तो वो रुकना नहीं चाहता, और रुकना चाहता है तो वो ये बोलता है कि मुझे बिग बॉस रुकने नहीं दे रहे, बिग बॉस नहीं चाहते कि मैं ट्रॉफी लेके जाऊं। तो कभी गधा जाता है, कभी बकरी जाती है। दूसरी बात, हमारा नंबर आ रहा है, दूसरा नंबर हमें देखने के लिए मिला जो फर्स्ट कंटेस्टेंट बिग बॉस के अंदर आई थी, चाहत पांडे। एक्टिंग थोड़ी ज्यादा कर रही है क्योंकि अभी टीवी सीरियल से निकल के आई है ना, तो उस एनवायरनमेंट से बाहर नहीं निकल के आ पाई है। जो सबसे ज्यादा चांस हो रहे मुझे लग रहे हैं नॉमिनेट होने के, वो हैं गुणरत्न साहब के, क्योंकि डॉक्टर साहब यार इतनी टीम नहीं है, इतनी फैन फॉलोइंग भी नहीं है, और अकड़ भाई साहब अकड़ भी बहुत है, अरे मेरे को नहीं रुकना था, डायरेक्ट बिग बॉस को ही चैलेंज करते हैं। तो ये सारी चीजें थोड़ा सा करती हैं मैटर। हो सकता है कि पहले नॉमिनेशन में डॉक्टर साहब ही बाहर हो जाएं। अब यार कंफ्यूजन रहता है, डॉक्टर बोले या वकील बोले, यार इतना क्यों पढ़ लिए तुम। खैर ये मेरा ओपिनियन है, कहीं भाई मेरे ऊपर ही केस कर दो आप, ठीक है। मैं सिर्फ ओपिनियन दे रहा हूँ, कोई ऐसा एडवाइस नहीं दे रहा। तो अगर आपने बिग बॉस नहीं देखा है तो फोर्थ एपिसोड आ चुका है जिसमें नॉमिनेशन आपको देखने के लिए मिलेगा। जियो सिनेमा और कलर्स पे आप देख सकते हैं जाके। थर्ड नंबर पे बात करें तो करणवीर, क्या बात है भाई, सबसे स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट माने जाने वाले बंदे को नॉमिनेशन में देखने के लिए मिला और चेहरे पे कोई कुछ था ही नहीं कि हाँ यार क्यों कर दिया। फिर उसके बाद मिली मुस्कान बामने। मुस्कान बामने थोड़ा सा लग रहा था कि इनको नॉमिनेट क्यों कर दिया, क्योंकि वो कंफ्यूजन सी लग रही थी और रीजन दिया गया कि ये बात नहीं करती थी किसी से। यार तीन दिन में अट्ठारह बंदे हैं, किस किस से बात करेगा कोई। तो देखते हैं आगे क्या होता है। लास्ट में अविनाश, अविनाश मिश्रा जी को भी जो है नॉमिनेशन में देखने के लिए मिला हमें, लेकिन वो लग रहा है कि बच जाएंगे यार, थोड़ी बहुत तो फैन फॉलोइंग होगी। जो तलवार लटकती हुई दिखाई दे रही है वो लटकती हुई दिखाई दे रही है या तो मुस्कान बामने या फिर वकील साहब। तो भाई अपने फेवरेट कंटेस्टेंट को वोट कीजिए, जाइए जियो सिनेमा पे लॉगिन कीजिए, लाइव चलाइए और वहां पे आप वोट कर सकते हैं। वोटिंग लाइन खुली है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई अपडेट आने तक या फिर नया एपिसोड आने तक। चैनल को आपने नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लीजिए सब्सक्राइब। वीडियो को अगर अच्छी लगी है तो कर दीजिए लाइक। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो के साथ साथ। Bye bye, thank you.